आयोध्या में राम मंदिर निर्माण पर विश्व हिंदू परिशन ने बड़ा फैसला लिया है विच्पी ने फिलाल राम मंदिर निर्माण अभ्यान को चार महिने तक के लिए रोकने का फैसला लिया है दरसल व्यजपी आने वाले लोकसभा चुनावों में राम मंदिर को चुनावी मुद्धा बनने देना नहीं चाहती तो वहीं दूसरी तरफ कुम्मे धर्मसभा की बैठक में सादू संतों ने प्रस्ताप पासकर कहा था कि आयोध्या में राम मंदिर निर्माण तक वो चैन से नहीं बैठेंगे विश्विंदु परिशत के अंतराश्चे से युक महासचीव सुरेंदर जैन का कहना है कि आयोध्या राम मंदिर निर्माण के लिए चल रहे अभ्यान को लोकसभा चुनाव तक नहीं चलाया जाएगा हम नहीं चाहते कि ये एक चुनावी मुद्धा बने इतना ही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि एक पवित्तरा से जुड़ा मुद्धा है इसे राजनीती से परे रखना चाहिए देखा जाए तो जिस मुद्धे के दम पर तमाम राजनीतिक पार्टियां खुद को वजूद में रख रही थी उसके एकदम से खतम होने पर सियासत की आँख ठंडी पड़ती नजर आ रही है बिरे रिपोर्ट नवोदे टैंग्स